Hello students, आपका मेरे चैनल SMART STUDY में स्वागत है। स्टूडेंट्स, आज हम शिक्षा निदेशालय की तरफ से दी जाने वाली कार्यपत्रक नंबर 38 करेंगे, जो कि क्लास सेवन्थ की है और विषय है हिंदी। ये worksheet twenty third February two thousand twenty one की है। तो आइए शुरू करते हैं आज की worksheet. worksheet शुरू करने से पहले प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो आइए देखते हैं आज की worksheet. प्यारे बच्चों, आज हम मुहावरों के बारे में जानेंगे। मुहावरे में एक से अधिक पद होते हैं जो विशेष अर्थ का बोध कराते हैं। तो मुहावरे में बेटा एक से अधिक पद होते हैं, एक सेंटेंस होता है जिसमें क्या होता है कि एक से अधिक पद होते हैं और एक विशेष अर्थ का बोध कराते हैं। जैसे कि ईद का चांद होना, तो ईद का चांद का मतलब है कि जो बहुत कम दिखाई दे उसे ईद का चांद कहते हैं, क्योंकि ईद का चांद भी कम ही दिखाई देता है। देखो क्या कहा गया कि ऐसे वर्ड होते हैं जो बहुत मुश्किल होते हैं, मतलब जैसे कि ईद का चांद होना जो बहुत कम दिखाई देता है। इसका एक्चुअल में मीनिंग भी है कि ईद का जो चांद है वो बहुत कम दिखाई देता है, और इसका मीनिंग भी है कि ऐसे जगह हम यूज़ करते हैं जहाँ पे कोई कम दिखाई देता हो, तो जो बहुत कम दिखाई दे। जब कोई वाक्यांश अपने सामान्य अर्थ को छोड़कर किसी विशेष अर्थ में रूढ़ जाता है उसे मुहावरा कहते हैं। वाक्य बनाते समय मुहावरों का प्रयोग किया जाता है, उसके अर्थ का नहीं। जब हम वाक्य बनाते हैं तो उसके अर्थ का प्रयोग नहीं करते कि उसका अर्थ क्या है, हम उस मुहावरे का ही यूज़ करते हैं। जैसे कि आपे से बाहर होना, अपने आप पे नियंत्रण न रहना या अत्यधिक क्रोधित होना, है ना। आपे में न रहना मतलब कि गुस्सा आ जाना, बहुत तेज क्रोधित हो जाना। तो परशुराम जी शिव धनुष के टूटने की बात सुनकर आपे से बाहर हो गए। तो हम इस तरह से नहीं लिखेंगे कि परशुराम जी शिव धनुष टूटने के बाद बहुत गुस्से में आ गए या अपने नियंत्रण में ना रहे। तो हम ये लिखने के बजाय हम क्या लिखेंगे, परशुराम जी शिव धनुष के टूटने की बात सुनकर आपे से बाहर हो गए। तो हम वहाँ पर वो मुहावरा लगा देंगे कि आपे से बाहर हो गए। तो आज की worksheet बहुत आसान है, सिर्फ मुहावरे ही बताने हैं इसके अंदर। तो यहाँ हमें कुछ मुहावरे दिए गए हैं, क्वेश्चन देखते हैं क्या कहा गया है। यहाँ मुहावरे उनके अर्थ दिए गए हैं, मुहावरों का वाक्य में प्रयोग करके लिखिए। तो यहाँ मुहावरे भी दिए गए हैं और उनका अर्थ भी कर, दिया गया है। तो आपको करना कैसे, पहले मुहावरा लिखना है, फिर उसका अर्थ लिखना है और उसके बाद नेक्स्ट लाइन में आप इसका लिखेंगे वाक्य प्रयोग। ठीक है, आप क्या लिखेंगे, वाक्य प्रयोग। ठीक है, तो इस तरह से हम देखते हैं, जैसे अंग अंग टूटना, सारा शरीर दर्द होना, अंग ढीला होना, बहुत थक जाना, रा, अपना राग अलापना, अपनी ही बात कहना, अंगारे उगलना, क्रोध में कवच कहना, क्रोध में कवच कहना मतलब बहुत अंगारे कहना मतलब बहुत गुस्से में कठोर वचन कहना ना, अंधे की लाठी होना, एकमात्र सहारा होना। तो इनके मीनिंग भी आपको आने चाहिए, क्योंकि मीनिंग भी पूछे जाते हैं और वाक्य प्रयोग भी आपको आने चाहिए। तो आइए शुरू करते हैं आज की worksheet के क्वेश्चन आंसर। तो क्वेश्चन आंसर शुरू करने से पहले बेटा एक इन्फॉर्मेशन है कि मैंने अपना एक न्यू चैनल बनाया है, तो प्लीज़ मेरे उस चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए। ये चैनल स्टडी बेस नहीं है, एंटरटेनमेंट बेस है। जैसे कि ये चैनल है एंटरटेनमेंट, यहाँ पे आपका ये चैनल है स्टडी बेस, यहाँ पे आपको पढ़ाई करवाई जाती है, तो वो चैनल है एंटरटेनमेंट बेस। वो चैनल आप लोगों के लिए नहीं है, आपके घर के बड़े मेम्बर्स के लिए है जो टीवी देखते हैं, सीरियल देखते हैं या मूवीज़ वगैरह देखते हैं, तो वो चैनल उनके लिए है। तो प्लीज़ मेरे उस चैनल को भी लाइक कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए।
और शेयर कीजिए। उस चैनल का नाम है टुडे मस्ती। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको उस चैनल का लिंक मिल जाएगा, तो प्लीज़ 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 उस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो आइए अब हम करते हैं इसके क्वेश्चन आंसर। हम इसके जो मुहावरे हैं वाक्य प्रयोग करेंगे। आपको बच्चे यही चैनल पे पढ़ाई करनी है, ओके। तो आइए करते हैं आंसर। तो आइए करते हैं क्वेश्चंस बेटा। देखो फर्स्ट क्या है, अंग अंग टूटना। अंग अंग टूटना का मीनिंग क्या है, सारा शरीर दर्द होना। मतलब जब हमारा सारा शरीर दर्द होता है तो हम कह देते हैं कि अंग अंग टूटता है। तो वायरल बुखार में मरीज का अंग अंग टूटने लगता है। जब बुखार होता है तो इसमें ये नहीं लिखना कि वायरल बुखार में मरीज़ का शरीर दर्द होने लगता है, ये लिखना की ज़रूरत नहीं है। इसमें हम लिखेंगे वायरल बुखार में मरीज़ का अंग अंग टूटने लगता है, ठीक है। अंग ढीला होना, अंग अंग ढीला होना मतलब थक जाना। देखो अंग अंग टूटना मतलब कि शरीर दर्द होना, अंग अंग ढीला होना मतलब कि बहुत थक जाना। तुम्हारे साथ कल चलूंगा, आज तो मेरा अंग अंग ढीला हो रहा है, मतलब आज तो मैं बहुत थक गया हूँ, मैं तुम्हारे साथ कल चलूंगा, तुम्हारे साथ कल चलूंगा, आज तो मेरा अंग अंग ढीला हो रहा है। अपना राग अलापना, अपना राग अलापना के मतलब अपनी ही बात कहना, मतलब खुद ही बोलते रहना, अपनी ही बात कहना। तुम हमेशा अपना ही राग अलापते रहते हो, तुम हमेशा अप, कोई भी वाक्य बना सकते हैं बेटा, ज़रूरी नहीं, मैं तो सिर्फ समझाने के लिए बता रही हूँ, आप कोई भी वाक्य बना सकते हैं। तुम हमेशा अपना ही राग अलापते रहते हो। अंगारे उगलना, क्रोध में कठोर वचन कहना। अंगारे उगलना का मतलब क्या है, कठोर वचन कहना, क्रोध में मतलब गुस्से में बहुत कुछ कहना। खिड़की का कांच टूटा तो सुनीता बच्चों पर अंगारे उगलने लगी। जैसे ही खिड़की का कांच टूटा तो राम हरि कुछ भी नाम लिख दीजिए आप, जैसे ही खिड़की का कांच टूटा तो सुनीता बच्चों पर अंगारे उगलने लगी। अंधे की लाठी होना, एकमात्र सहारा, मतलब सिर्फ एक ही सहारा है, अंधे की लाठी होना एकमात्र सहारा। राम ही अब अपनी माँ की अंधे की लाठी बना हुआ है, राम ही अब अपनी माँ के अंधे की लाठी बना हुआ है। अक्ल का दुश्मन होना मतलब मूर्ख होना, अक्ल का दुश्मन मतलब मूर्ख। मैं तो शीला को अक्लमंद मानती थी लेकिन वह तो अकल की दुश्मन निकली। कोई भी सेंटेंस उसके आगे पीछे की कहानी देनी आपको ज़रूरी नहीं है बेटा, बस आपको वो मीनिंगफुल सेंटेंस बनाना जाना चाहिए, ठीक है। मैं तो शीला को अक्लमंद मानती थी लेकिन वह तो अक्ल की दुश्मन निकली। आइए अब करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। तो आइए करते हैं नेक्स्ट बेटा, सेवन से करते हैं हम। अक्ल पर पत्थर पड़ना, अक्ल पर पत्थर पड़ना मतलब कि मूर्खता का काम करना। मुसीबत आने पर मनुष्य की अक्ल पर पत्थर पड़ जाते हैं। जब मुसीबत होती है, कोई तकलीफ होती है तो मतलब अक्लमंदी से काम नहीं करता मनुष्य, क्या करता है, मूर्खता के साथ काम करता है। तो इसमें लिखेंगे मुसीबत आने पर मनुष्य की अक्ल पर पत्थर पड़ जाते हैं। अपने पैरों पर खड़ा होना, अपने पैरों पर खड़ा होना मतलब कि आत्मनिर्भर होना, है ना। मतलब जब दिनेश शहर जाकर अपने पैरों पर खड़ा हो गया, पैरों पे खड़ा होना मतलब नहीं सीधा खड़ा होने का मतलब नहीं है, जब कोई स्टैंड हो जाता है मतलब कि अपने पैरों पर स्टैंड, आत्मनिर्भर हो जाता है ना। तो दिनेश शहर जाकर पैरों पर, अपने पैरों पर खड़ा हो गया।
आसमान सिर पर उठाना, बहुत शोर करना। नए अफसर शर्मा जी ने चाय समय पर नहीं मिलने पर आसमान सर पर उठा दिया। जो नए अफसर आए हैं शर्मा जी, उन्होंने चाय समय पर न मिलने पर ही क्या किया, आसमान सर पर उठा लिया। घोड़े बेचकर सोना, गहरी नींद में सोना। आज तो बहुत थक गया हूँ, इस कारण राजेश घोड़े बेचकर सो रहा है। भाई आज तो बहुत थक गया था, इस कारण राजेश घोड़े बेचकर सो रहा है। अंगूठा दिखाना, समय पर धोखा देना। अंगूठा की मतलब कोई काम है उस पर क्या दे देना, धोखा दे देना। तो अंगूठा दिखाना, समय पर धोखा देना। मैंने अपने पड़ोसी से ज़रूरत पड़ने पर पाँच हज़ार रुपये मांगे तो उसने अंगूठा दिखा दिया। जब मैंने अपने पड़ोसी से पाँच हज़ार रुपये मांगे तो उसने मुझे क्या दिखा दिया, अंगूठा दिखा दिया। एक और एक ग्यारह होना, आपस में संगठित होकर शक्तिशाली होना। एक और एक ग्यारह होना मतलब कि आपस में मिलकर इकट्ठे होकर शक्तिशाली होना। तुम दोनों भाई मिलकर फैक्ट्री चलाओ, फिर देखो कितना लाभ होता है, क्योंकि एक और एक ग्यारह होते हैं। तुम दोनों भाई मिलकर फैक्ट्री चलाओ, फिर देखो कितना लाभ होता है, क्योंकि एक और एक ग्यारह होते हैं। मतलब कि संगठित होकर काम करोगे तो ज़्यादा मुनाफा होगा, तुम शक्तिशाली हो जाओगे। तो ये तो वाक्य मैंने आपको दिखाए हैं कि इस तरह से आप लिख सकते हैं। इनमें आप और भी चेंजेस कर सकते हैं, इसको शॉर्ट कर सकते हैं और लेंथी कर सकते हैं, बड़ा बना सकते हैं, जैसे आपको समझ में आता है बेटा उस तरह से आप इसको करिए। और इसी साथ साथ में याद भी कीजिएगा इनके मुहावरों के, इनके मीनिंग भी आपको याद करने हैं। तो आज की worksheet कंप्लीट होती है। प्लीज़ मेरे जो दूसरा चैनल है टुडे मस्ती, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, प्लीज़ उससे भी सब्सक्राइब कीजिए और इस चैनल को भी सब्सक्राइब कीजिए। और प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए और अपनी टीचर से चेक करवाइए। Thank you students.